वन्पीस चैप्टर 11-24 ओफिशली आ चुका है तो वल्कम मुगी वाराज इट्स बोई के रूँ एंड आज का ये चैप्टर काफी जा आउसम होने वला है क्योंगे इस चैप्टर में तुम्हें पता चलेगा कि क्या वेगा पंग मर चुका है या पिर वो अलाइव है और रहा होता है सभी लोगों को न्यूस फैला रहा होता एंड उसके साथ होती है वीवी अब जिसके बाद अपना बर्ड मैं जिसका मैं नाम भूल चुका हूं वह बोलता है कि अब कस्टमर्स के पास और कोई चॉइस नहीं होने वाली है इस न्यूस को सुनने के बाद कर दूगा कि तुअ कहां पर रहती है वीवी बोलते कि लगता मैंने नर्व कर दी यू बिक बड्ड लेकिन तुम्हारी लाइश को तुम्हारी जूट दिमाग वाला इंसान अपने दिमाग में लेगा उह तुम्हारी इस लाइस से डिसीव नहीं होगा अब वीवी के साथ म सिंक हो जाएगा लेकिन आसमान मेरे लिए है तो मैं आसमान में उड़कर बच जाऊंगा जिसके बाब वीवी बोलती है कि अगर तू अकेला दुनिया में बचेगा तो क्या फाइदा अकेले बचके क्या ही कर लेगा तू दुनिया में मतलब सब लोग माई जाएंगे लेकिन तू बचेगा तो इसमें रहने में मजा नहीं है जिसके बाब बर्ड में बोलता है कि यह वो प्रिंसेस अपनी खाली जबान को थोड़ा कंट्रोल में रखो जी अब जिसके बर्ड में चिला-चिला की न्यूस को फैलाने वाला होता है और बाड आने वाली है बहुत ही आप पंग का एंड जिसके बाब वीवी बोलती है कि ओ लायर कितना जुट बोलता है दूब जिसके बाद हम लोग वापिस से एगहेड के पास आते हैं यहां पर की जुरू के पास अकाइनों का कॉल आता है कि क्या सब लोग मर गए की जुरू बोलता है कि तुम बहुत जान नॉ बचा है कि नहीं अलाइव है कि नहीं और पावर प्लांट का क्या हुआ और जो एसकेप किये उन लोगा क्या अकाइनों का जवाब देते हुए कि जरू यह बोलता है कि जब यह यंग वन्स याने की जो बेहोश हो रखें यह सब जागेंगे तब मैं तुम्हें बताऊंगा लेकिन अकाइनों सको बोलता है कि तुमारी हाफ-ेस्ट work जो कि उसने काम किया है उस से काम नहीं चलने वाला है कि जरू बोलता है अकाइनों किया तुम्हें कभी अपने बेस्क्रेंट को माणने की जर्थ पड़ी है अब जिसके दूस अब अजिसके तुम्हree हमें यहाँ और उन लोगों ने साथ में मिलकर काफ़ी सारे फ़न किये हैं और उज़ाई सीज़े हमें यहाँ पे देखने मिलती है कि जूरू यहाँ पे Vegapunk का सर देखकर बोलता है कि ओ डैम तुम्हारा सर कितना जाता बड़ा है जिसके बाद Vegapunk बोलता है कि तुम मुझे कितना पे करने वाले हो क्योंकि मुझे पता है यह अरेस्ट वरेस्ट का सब वारेंट नकली है तुम लोग मुझसे काम निकलवाना चाहते हो मेरे दिमाग का यूज़ करके जहां पर बॉनी वेगापंग की तुरू और साथ में कुमा यह सब लोग हेल्प कर रहे होते हैं वेगापंग की रिसरच के लिए यहां पर की जरू फन करते हुए बोलता है कि मैं एक एड मेरल हूं और मुझे यह काम करना पड़ रहा है मुझे वज़न उठाना पड़ रहा है एंड जिसके बाद हम देखते हैं की जरू मार देता है वेगापंग को क्योंकि यहां पर रो रहा होता है गुसे में होता है उसकी सारी फिलिंग्स मैश अप हो रही होती है क्योंकि वह आप यहां पर वेगापंग के लिए अपने बेस्ट प्रेंट के लिए एमोशनल हो रहा था एंड साथ में की जरू हुए यहां पर गुसा हो रहा था अकाइनों के ओपर अब नेक्स मैल के अंदर हम आ जाते हैं चीदा एलबाव के शिप के अंदर जहां पर हम देखते हैं यहां पर फ्रैंक की और जिमबे को जो की बाते कर्रें होते हैं जिमबे पूछ रहा थे किया पार्टी ओवर हो गई बहुत जाधा शांती है फ्रैंकी बोलता है कि अभी तो सबी लोग ने सिफ्ट एक ही ड्रिंक किया है लेकिन मैंने आज तक लूफी को इतना दाट डिप्रेस नहीं देखा और इसके बाद जिंबे बोलता है ऑविसली होगा क्योंकि हमने अपना अब्जेक्टिव पूरा नहीं किया एंड जिसके बाद फ्लैच बेकाता है यहां वेगापंग का जो कि उनसे रिक्वेस्ट कर रहा होता है कि उसे बचाया जाए यही तो उनका अब्जेक्टिव था वेगापंग को बचाने का लेकिन वो उससे पूरा नहीं कर पाए प्रैंक की बोलता है कि फाइफ एल्डर उसकी एड्मिरल्स और कॉब्स इतने सारे को रोश कर रहा है लूफी बोलता है कि वह कितना जा बिकार हो चुका है बनने के बाद बहुए फड़ा नॉर्मल बात नहीं है इतना अच्छा कि वर्ल्ड के लिए अब नेक्स पे लिकेंदर हम दीखते हैं बहुत तीजा चार्मिंग सीन क्योंकि यहां पर लिलित जाग जाती है और शी इस क्वाइट लुकिंग गूड लिलित के जागने के पाद यहां पर सब लोग काफी खुश हो जाते हैं अब लिलित को यहां पर कुछ समझ नहीं आ रहा होता जिसके बाद सबी लोग उसको एक्स्प्रीन करते हैं कि हम लोग तुम्हारे अलावा और किसी वेगापंग को बचा नहीं पाए नाम यहां पर बोलते हैं कि अटले से ने तुम्हें नॉक आउट कर दिया था शाए तुम्हें इसलिए कुछ भी आद नहीं एंड इसके बाद बोलते हैं कि आपने मूड को तुरंच सुछ कर लेती एंड सब लोग भी लाइक वाट ता है अब जिसकी बद बुरु के हाँ पे लिलित को ले आता है खाने के लिए टेबल के उपर को बchn seus एाब बोलता है कि मैं उसे बचाने का अब लूफी को यहां पे इमोशनल होता हुआ देखर बट खाते होई देखर चौपर काफिजा इमोशनल हो जाता है एंड चौपर भी लाइक वह से पांच बुशे इसको अपने मूँ में डाल पा रहा है I mean इसे पांच एंड लाइक लिलित भी लाइक देट्स प्लेंटी सेकंड अगो I was crying because I was just sad about everyone's death लेकिन यहां पे सब लोग मरे नहीं हैं यह सुनने के बाद मैं तो शौक हुई लेकिन सबसे जाए शौक तो लूफी चौपर उससाफ सांजी ब्रूक कर नामी यह सभी शौक है जिसके बली बुलते कि even if they are functionally dead मतां फंक्शनली वो लोग मर चु के या फिर क्या हो रहा है जिसके बली बोलते कि मैं basically क्या कहना चाहते हूं कि तुमने अपना प्रॉमिस रख दिया है तुमने उन्हें बचा लिया है पर कैसे I don't even know तो तो तुम्हें तरहें गलम होनी की ज़रत नहीं है लूफी एंड जिसके बाद लूफी विला एक what the heck से मतलब उसका emotional touch चला जाता है रोना धोना खतम एंड जिसके बाद party time शुरू एंड जिसके बाद लूफी बोलता है hey giants thanks for helping us एंड जिसके बाद आप party सुरू होती है अब सब लोग यहां पर मजे कर रहे होते हैं कि तब रोबिन बोलती है कि हम लोग अलबाव जाने वाले है हैं तो वहां पर हम लोग सोल से मिलने वाले हैं क्या सोल यह कौन बना है बाई में को भी निमालूम अब जाइंट से आप बोल रहे हों तो कि पार्टी तो मजे से करो लेकिन यह बताओ कि यह पारेट को बनने वाला है कौन वनपीस को गेड़ करेगा यमीन वनपीस को ही थी एंड मुझे फरकने पड़ता कि तो मेरे साइड हो या फिन मेरे अगेंस में हो मैं वनपीस को ढूंड कर रहा हूंगा और किंग ऑफ दा पारेट्स बन कर रहा हूंगा एंड तो दे लॉंग अवेटे लैंड्स ऑफ जाइंट्स दे फेबल कंट्री ऑफ अलबाव लेकिन नेक्स वीक ब्रेक होने वाला है तो वेट करना नेक्स वीक ब्रेक के लिए जिसके बाद ब्रेक के बाद हम लोग फिर से आ जाएंगे वनपीस के उपर विछ चाप्र 1125 तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में सयोनारा